आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा आज का प्रश्न है, अनेक संचरणी रोगों की रोकथाम किसके प्रयोग से संभव है? तो दोस्तों, हमें प्रश्न में पूछा गया है कि जो संचरणी रोग होते हैं या जिसे हम संचरणी रोगों को संक्रमित रोगों के नाम से भी जानते हैं, किस नाम से? संक्रमण रोग। तो दोस्तों, इस संक्रमण रोग को रोकने के लिए किस प्रकार के प्रयोग हमें करने चाहिए? तो दोस्तों, संक्रमण रोग क्या होते हैं? संक्रमण रोग वह रोग होते हैं जो कि एक दूसरे के छूने से फैलते हैं। तो हम लिखते हैं दोस्तों कि इस प्रकार के रोग छूने से फैलते हैं। जिस प्रकार के दोस्तों अगर हम छींक देते हैं तो उसके कुछ कीटाणु अन्य व्यक्तियों के नाक के द्वारा वह उसके शरीर में पहुँच जाते हैं और वह भी संक्रमण रोग का शिकार हो जाता है। जैसे कि दोस्तों उदाहरण के लिए अगर हम माने छूने से किस प्रकार के संचरणी रोग फैल सकते हैं तो उदाहरण है एड्स। इसका पूरा नाम एक्वायर्ड इम्यूनिटी डेफिशिएंसी सिंड्रोम होता है, ठीक है। अब देखते हैं कि इस प्रकार के रोगों की रोकथाम किस प्रकार से हम कर सकते हैं। तो दोस्तों पहला प्रयोग होता है दस्ताने द्वारा। किसके द्वारा? दस्ताने द्वारा या दस्ताने पहनकर। अगर दोस्तों किसी भी व्यक्ति या वस्तु को अगर हम छूते हैं तो हमें कुछ अन्य प्रकार के संक्रमित रोग हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर हम दस्ताने पहन लेते हैं तो किसी वस्तु या व्यक्ति को छूते हैं तो उसके जो भी कीटाणु होते हैं वह हमारे शरीर में नहीं जा पाते, क्योंकि दोस्तों वह जो कीटाणु होते हैं वह दस्तानों में ही चिपक जाते हैं और हमारे शरीर में नहीं जा पाते हैं। तो दूसरा प्रयोग हम देखते हैं कि मास्क द्वारा। दोस्तों जो मास्क होता है उसे हम मुंह पर लगाते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि अगर कोई भी अन्य व्यक्ति छींकता है या खांसता है तो उसके मुंह से कीटाणु निकलकर वातावरण में प्रवाहित हो जाते हैं। और दोस्तों जब हम सांस लेते हैं तो श्वसन के दौरान हमारे नाक के थ्रू वह कीटाणु जाने की संभावना बढ़ जाती है, जिसके कारण हम क्या करते हैं कि मास्क का प्रयोग करते हैं। जो वह कीटाणु होते हैं वह कीटाणु क्या करते हैं कि मास्क पर चिपक जाते हैं। कहाँ जाते हैं? मास्क पर चिपकते हैं, जिसके कारण हम संक्रमण रोग से बच सकते हैं। इसके अतिरिक्त दोस्तों अगर हम एक और प्रयोग देखें तो दोस्तों जब अगर हम यौन संबंध बनाते हैं तो उसमें हमें कॉन्डम का प्रयोग करना चाहिए, जिसके कारण क्या होता है दोस्तों कि जो भी शुक्राणु होते हैं वह शुक्राणु अंडाणु से नहीं मिल पाते हैं और किसी भी प्रकार की कोई भी संचरणी रोगों की उत्पन्न करने की संभावना नहीं बढ़ती। तो दोस्तों हम लिख सकते हैं कि कॉन्डम के प्रयोग से हम संचरणी रोगों को रोक सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से कुछ प्रयोग करके हम इन संचरणी रोगों को रोक सकते हैं और इनके प्रयोग से ही संचरणी रोगों की रोकथाम संभव है। तो धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह उत्तर जरूर समझ में आया होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।